नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। इसके अलावा अगर बात की जाए 4200 प्लस 22000 TGT PGT भर्ती के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर 1900 पदों पर निकली एक और नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में, शैक्षिक योग्यता, चयन प्रक्रिया और मेरिट को लेकर, तो एक ही करके सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। एक बात आप सभी को पता होनी चाहिए कि हमारे दूसरे चैनल परीक्षा सिटी को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को तमाम वो छोटी बड़ी जानकारियाँ दोनों जगह से मिलती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बाकी उसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अब यहाँ से उम्मीदें बनती हुई दिखाई दे रही हैं कि उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो सरकार जारी कर सकती है। भले ही चुनाव से पहले सरकार ने सत्रह हज़ार का वादा किया था, वो कहीं ना कहीं मिट्टी में मिलता हुआ दिखाई दिया, क्योंकि सरकार ने छः हज़ार आठ सौ के चलते मामले को फंसा दिया। उस समय अगर बात की जाए शिक्षा मित्रों के जब मामला सुप्रीम कोर्ट में था तो सरकार ने इक्यावन हज़ार प्राथमिक भर्ती को लेकर भी जानकारी दी। लेकिन जब हाल ही में विधानसभा के अंदर एक डाटा पेश किया गया कि भाई 30 अप्रैल तक हमारे पास छब्बीस इस टू वन के रेशियो पे यहाँ से शिक्षक मौजूद हैं, उसको लेकर बहुत सारा हंगामा हुआ। हंगामा हो जाने के बाद से शासन प्रशासन में कहीं ना कहीं हड़कंप मचा, क्योंकि मंत्री जी के माध्यम से जो डाटा विधानसभा के अंदर पेश किया गया था वो पूरे तरीके से नई शिक्षा नीति और इसके साथ ही आरटी एक्ट के खिलाफ देखने के लिए मिला था, जहां पे शिक्षा मित्रों को शिक्षक के तौर पे काउंट करके बता दिया गया। उसको लेकर बहुत सारी कहीं ना कहीं छात्रों ने ज्ञापन सौंपे, पत्रावली दी। उसके बाद सरकार की तरफ से अभी भी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर जो आदेश हैं वो जारी किए जा रहे हैं। अब तक मैं आप सभी को बता दूं कि ये पांचवा आदेश जारी हो चुका है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के अंदर प्राथमिक शिक्षकों के पदों के बारे में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती से इसको इसलिए भी जोड़ा जाता है क्योंकि इसके अंदर जो भी डाटा बताया जाएगा उसी के आधार पर आपकी नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। अब देखना होगा कि आगामी समय के अंदर डाटा क्या मिलता है। लेकिन एक बार फिर से अगर बात की जाए, आपको याद होना चाहिए पहले पाँच तारीख को आदेश जारी हुआ था, फिर सात तारीख को आदेश जारी हुआ, उसी के साथ यहाँ से एक बार फिर से आपको देखने के लिए मिलता है एक और आदेश। हालांकि आदेश सोशल मीडिया पर आज ही जारी हुआ है क्योंकि मुझे भी अधिकारियों से आज ही मिला है। नीचे आप सभी के सामने लिखा है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के माध्यम से आदेश जारी करते हुए सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को निर्देशित किया जाता है आगरा, अंबेडकर, इसके अलावा अगर बात की जाए अमेठी वगैरह, जैसा कि ऊपर लिखा हुआ है। अभी तक इन जिलों के माध्यम से उत्तर प्रदेश के अंदर अनुमेय पद, वर्तमान पद और कार्य करने वाले अध्यापकों की सूचना उपलब्ध नहीं करवाई गई है। नीचे आप सभी के सामने जानकारी लिखी हुई है कि इन पत्रों के माध्यम से पाँच तारीख को, सात तारीख को शासन ने जानकारी मांगी थी, लेकिन तीस अप्रैल 2022 तक छात्र शिक्षक अनुसार और इसके अलावा निःशुल्क एवं बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम आरटी एक्ट 2009 में निहित प्रावधानों के अनुसार शिक्षक और छात्र के अनुपात को यहाँ से ध्यान में रखते हुए जो जानकारी है वो यहाँ पर लगातार मांगी जा रही है। आठ छः दो हज़ार बाईस को भी नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नीचे आप सभी के सामने उन सभी जनपद के नाम लिखे हुए हैं जिनसे यहाँ पे अगर बात की जानकारियों को मांगा गया है और इसके लिए समय सीमा निर्धारित की गई थी वो दस छः दो हज़ार बाईस दो बजे तक देखने के लिए मिली थी। लेकिन ये जो डाटा होगा अधिकारियों से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि बारह तारीख तक यहाँ पे पूरा डाटा मिल सकता है, क्योंकि कल संडे होने की वजह से कुछ ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा। बारह के बाद में तेरह तारीख को यहाँ पर सरकार के पास में जो डाटा है वो मिलेगा और कितने जिलों के माध्यम से डाटा नहीं भेजा गया है इसको लेकर भी पूरी जानकारी स्पष्ट हो जाएगी। क्योंकि उत्तर प्रदेश में आने वाली नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अधिकारियों के माध्यम से कहा तो जा रहा है कि भर्ती आएगी, लेकिन जब तक आप सभी के सामने रिक्त पदों की जानकारी नहीं आ जाती, क्योंकि जब भी अधिकारियों से बात होती है उनके माध्यम से कहा जाता है कि भर्ती आप सभी की आएगी, लेकिन जो रिक्त पदों की सूचना होगी उसके ऊपर सब कुछ डिपेंड करेगा। एक बार फिर से यहाँ से आदेश जारी करते हुए रिक्त पदों की जानकारी मांगी गई है। उम्मीद है कि इस बार छात्रों को सकारात्मक चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, बाकी जो भी होगा आपको बताया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है चार हज़ार दो सौ, इसके अलावा बाईस हज़ार TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर। TGT PGT पर सीट बढ़ाने के लिए लगातार अभ्यर्थी प्रयास कर रहे हैं। जीव विज्ञान के अभ्यर्थी, इसके अलावा सत्ताईस हज़ार के अभ्यर्थी माफ कीजिए, उनके माध्यम से धरना प्रदर्शन दिया गया था चयन बोर्ड पे। चयन बोर्ड ने दावा किया है कि भाई हमारी तरफ से जो भी संभव प्रयास होगा पोर्टल खुलने के बाद में जितने भी पद जुड़ेंगे उसको जोड़ा जाएगा। अब पोर्टल खुलने के बाद कितने पद आते हैं ये इसको लेकर थोड़ा सा भी इंतजार है। लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए कंप्यूटर वाले अभ्यर्थी या फिर अगर बात की जाए ऐसे अभ्यर्थी जो कि जीव विज्ञान के हैं, उनके सीटों की संख्या कम होने की वजह से उन्होंने लगातार प्रयास शुरू कर दिए हैं। कई अभ्यर्थियों के माध्यम से मुझे भी बताया गया कि सर कल की तारीख में hashtag U P T G T underscore P G T dash में कंप्यूटर डैश, इसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ पे नीचे आप सभी के सामने लिखा है साइंस ऐड करो Yogi ji, U P T G T underscore P G T underscore मैं अंडरस्कोर कंप्यूटर पूरा हिंदी में लिखा हुआ है, बस आपको अंडरस्कोर लगा देना है जगह जगह पर और उसके बाद में यहाँ पे इस हैशटैग का आप सभी को इस्तेमाल करना है। इसको लेकर छात्रों ने मुझसे प्रयास किया है, मांग की है कि यहाँ पे कल की तारीख में इसको लेकर वीडियो बनाकर अवश्य जानकारी दे दी जाए। तो ऐसे अभ्यर्थी जो कंप्यूटर विषय की मांग करना चाहते हैं या फिर दूसरे अभ्यर्थी जीव विज्ञान के अंदर सीटों को जुड़वाना चाहते हैं, वो भी कंप्यूटर की जगह पर अपनी बात को लिखकर यहाँ से आगे मांग बढ़ा सकते हैं। कल सुबह ग्यारह बजे से इसको लेकर ट्विटर अभियान देखने के लिए मिलेगा। अगर आप लोग भी यहाँ से ट्वीट करेंगे कंप्यूटर को लेकर या अपने विषय के बारे में तो बेनिफिट आपको अवश्य मिलेगा। बस हैशटैग आप सभी को इसी का प्रयोग करना है और अपनी बात यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लिखनी है। लेकिन हम यहाँ पे बात करने वाले थे सत्ताईस हज़ार को लेकर। यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि TGT PGT भर्ती को लेकर लगातार सीएम को यहाँ से जो पत्ते हैं वो लिखे जा रहे हैं। उसी के उसी के क्रम में सीएम योगी को यहाँ से एक बार फिर से जो लेटर है भेजा गया है। अगर बात की जाए तो ग्यारह जून दो हज़ार बाईस की तारीख में यहाँ से एक बार फिर से लेटर को भेजकर याद कराया गया कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने पहले से घोषित सत्ताईस हज़ार पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने और तदस्थ शिक्षकों के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने के संबंध में मांग की है। नीचे आप सभी के सामने लिखा है कि विधानसभा चुनाव से पहले आपके द्वारा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड सत्ताईस हज़ार पदों का चयन प्रक्रिया शुरू करने की घोषणा की थी। इस संबंध में आपके द्वारा माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के अधिकारियों को निर्देशित भी किया गया था। इसी दरमियान चुनाव की आचार संहिता लागू हो जाने के बाद से उन पदों की जो चयन प्रक्रिया वो अधर में लटक गई। लेकिन गत दिनों माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से TGT PGT भर्ती के लिए जो विज्ञापन जारी किया गया है उसके अंदर सिर्फ 4000 के आसपास जो पद है वो देखने के लिए मिले हैं, जिसको लेकर युवाओं के अंदर जबरदस्त रोष देखने के लिए मिल रहा है। और ये समझ के पड़े है कि जब शासकीय माध्यमिक विद्यालयों के अंदर पर्याप्त संख्या में खाली पद हैं और सरकार ने इसको लेकर सत्ताईस हज़ार पदों की जानकारी भी दी थी, तो इसके बजाय चार हज़ार पदों विज्ञापन क्यों जारी किया गया। इसी तरह शासकीय माध्यमिक विद्यालय में कंप्यूटर शिक्षा के स्थायी शिक्षकों की नियुक्ति के लिए सरकार ने प्रावधान किया है। अभी तक कैजुअल शिक्षक अध्यापन कर रहे थे, लेकिन चयन बोर्ड ने अगर बात की जाए प्रबंधक जिला विद्यालय निरीक्षकों के द्वारा अधियाचन न भेजने के आधार पर कंप्यूटर शिक्षकों के पदों को विज्ञापन में शामिल नहीं किया गया है। इसी को लेकर नीचे लिखा है, महोदय आपके संज्ञान में लाना है कि प्रभावशाली प्रबंधकों, प्रबंधकों के द्वारा नियम कानूनों को ताक पर रखकर तदस्थ शिक्षकों को रखा गया है। इसके संबंध में लंबी कानूनी लड़ाई लड़ने के बावजूद भी तदस्थ शिक्षकों के सुप्रीम कोर्ट की यहाँ से जो नियुक्तियाँ वो रद्द कर दी गई थी, लेकिन अभी भी इनके पदों पर भर्तियाँ देखने के लिए नहीं मिली हैं। नीचे लिखा हुआ है कि अगर तदस्थ शिक्षकों को यहाँ से वेतन दिया जाता है या फिर उनको नियुक्ति पर रखा जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवहेलना है। उसी क्रम में छात्रों की मांग है कि तदस्थ शिक्षकों की सीटों को जोड़कर सत्ताईस हज़ार पदों पर नई TGT PGT भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाए। अब देखना होगा कि भाई सरकार के माध्यम से कब तक फैसले लिए जाते हैं। हालांकि तदस्थ शिक्षकों को लेकर विधायक और सांसदों के दबाव के चलते ये बाईस हज़ार सीटें यहाँ पे लटकी हुई हैं। आधी सीटें भी अगर सरकार यहाँ पे जोड़ दे तो बहुत बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि चार हज़ार सीटें थोड़ी कम तो हैं, है ना। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है लगभग 1900 पदों पर निकली भर्ती के बारे में। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, अगर बात की जाए आर्किटेक्ट, इसके अलावा कंसल्टिंग इंजीनियरिंग के पदों पर जो भर्तियाँ वो निकाली गई हैं। यहाँ पर लगभग पदों की संख्या अठारह सौ पचहत्तर है। आयु सीमा की अगर बात की जाए तो 18 से लेकर पैंसठ वर्ष आपको देखने के लिए मिलती है। अगर बात की जाए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीटेक या बीई अगर आपने किया हुआ है, या बी आर्क की डिग्री या तीन साल का डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग होना चाहिए, आप, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ये भर्ती उत्तर प्रदेश से निकाली गई है। चयन की प्रक्रिया की बात की जाए तो चयन के लिए उम्मीदवार की शैक्षिक योग्यता, कार्य अनुभव और सर्टिफिकेट के लिए अंक दिए जाएंगे। इसके बाद में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। प्रत्येक जिले के लिए अलग-अलग मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। इन पदों पर चयनित उम्मीदवारों को काउंसलिंग फीस के तौर पर प्रोजेक्ट असेसमेंट के दो परसेंट दिया जाएगा। आवेदन की जो अंतिम तारीख है पंद्रह जून दो हज़ार बाईस लिखी हुई है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो नीचे दी गई पूरी वेबसाइट को आप सभी नोट करें और उस पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है P R D finance dot U P dot G O V dot in पर जाकर आप सभी आवेदन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।